बड़ी खबर, जी हां, ग्यारहवें राउंड में भी जदयू आगे है। जी हां, मनोज कुशवाहा आगे चल रहे हैं। आपको बता दें, लगातार अपडेट TheHdNews आप तक पहुंचा रहा है, पल पल की अपडेट। और जिस तरीके से दो राज्यों में भी चुनाव हो रहे हैं, Himachal Pradesh और Gujarat, Gujarat में भी बीजेपी आगे है, तो लगातार Kurhani में भी जदयू जो है वो बढ़त बनाई हुई है और कांटे की टक्कर दोनों के बीच चल रही है। और लगातार जो अपडेट है वो हम अपने दर्शकों से साझा कर रहे हैं और तमाम हमारे सहयोगी इस पर इस वक्त जो न्यूज़ रूम में अपडेट है वो भी हम न्यूज़ रूम के अंदर चलेंगे और बात करेंगे तमाम सहयोगियों से कि क्या अपडेट है Bihar में जो दो सीटों पर, माफ कीजिएगा, एक सीटों पर जो उपचुनाव हो रहे हैं Kurhani में और दो राज्यों में जो चुनाव हो रहे हैं Himachal Pradesh और Gujarat में, क्या अपडेट है। तमाम सहयोगी हमारे साथ न्यूज़ रूम में मौजूद हैं, वो विशाल भारद्वाज हैं और आलोक जी हैं और प्रीति, तमाम सहयोगी हमारे अपडेट देंगे और बताएंगे क्या अपडेट लग रहा है। ग्यारहवां राउंड हो रहा है और ग्यारहवें राउंड में Kurhani का क्या अपडेट है विशाल?
देखिए, ग्यारहवें राउंड में जदयू के जो प्रत्याशी हैं मनोज कुशवाहा, वो आगे चल रहे हैं। लगातार शुरू से जो रुझान आ रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी आगे चल रही है, लेकिन अब जो अपडेट आ रहा है कि धीरे-धीरे जो नौवें राउंड से कह लें तो नौवें राउंड से जो जदयू के प्रत्याशी हैं मनोज कुशवाहा, वो आगे चल रहे हैं और इसको लेकर जदयू खेमे में भी कहीं ना कहीं खुशी की लहर है। और बीजेपी के हालांकि मार्जिन काफ़ी कम है, लेकिन आगे तो चल रहे हैं, जदयू आगे चल रही है। शुरू से बीजेपी आगे थी, लगातार के जो केदार प्रसाद गुप्ता हैं बीजेपी के प्रत्याशी, वो लगातार करारी शिकस्त दे रहे थे और ये लग रहा था कि भारतीय जनता पार्टी निकाल लेगी सीट, लेकिन जो रुझान है अभी तो तेईस राउंड होना है।
लेकिन नौवें राउंड तक बीजेपी कहीं ना कहीं आगे अपनी बढ़त बनाई हुई थी, अचानक कैसे बदलवा हुआ, क्या लग रहा है?
बिल्कुल बिल्कुल ये लग रहा है कि जैसे जो नौवें राउंड तक जहां जहां के काउंटर खुले थे, जो जो बूथ के ईवीएम की काउंटिंग हुई थी, वहां हो सकता है बीजेपी के समर्थक ज़्यादा होंगे, जिस वजह से बीजेपी बढ़त थी। लेकिन अभी जदयू है तो कांटे की टक्कर है और तेईस राउंड होने हैं, तो अब से कुछ देर बाद ये साफ हो जाएगा कि बीजेपी है या जदयू। लेकिन अभी फिलहाल की जो अपडेट है वो जदयू आगे।
पार्टी दफ्तर का क्या स्थिति है? आप लगातार घूम के आ रहे हैं।
पार्टी दफ पार्टी दफ्तर तो शुरुआत के रुझान को लेकर बीजेपी कहीं ना कहीं खुश दिख रही थी और दावा कर रही थी कि हम जीत रहे हैं, हम जीत रहे हैं, लेकिन अभी जैसे ही नौवें राउंड की गिनती आई और जदयू आगे हो गई तो अब जदयू में खुशी की लहर आनी शुरू हो गई है।
तो देखिए, जदयू की खुशी की लहर दौड़ गई है क्योंकि जो अपडेट है वो तमाम अपडेट हम अपने सहयोगी से बात कर रहे हैं और जान रहे हैं। क्या आलोक जी, क्या लग रहा है Himachal Pradesh और Gujarat की क्या स्थिति है, अपडेट दे।
देखिए, हिमाचल में तो पिछली बार बीजेपी की सरकार थी, इस बार लग रहा है कि कांग्रेस बीजेपी पीछे है, कांग्रेस आगे है। और Gujarat में क्लीन स्वीप, बिल्कुल बीजेपी ने क्लीन स्वीप कर दिया है। कांग्रेस का मात्र पंद्रह बीस तो जो रुझान है, पंद्रह बीस सीटें आई हैं और बीजेपी एक सौ उनसठ।
हम्म।
तो जहां तक ये तय लग रहा है कि गुजरात एक बहुत बड़ा विषय है, गुजरात एक बहुत बड़ा विषय है और आने वाले लोकसभा जो 2024 में होने वाले ये तय हो जाएगा कि लोकसभा चुनाव में कौन जीत रही है पार्टी।
तो देखिए 2024 तय कर देगा ये चुनाव, क्योंकि दो राज्यों में जो चुनाव हो रहे हैं और बिहार में यानी तीसरा राज्य एक सीट पर, यानी बिहार के लिए जो Kurhani है वो एक बड़ा हॉट सीट हो चुका है, क्योंकि जिस तरीके से कांटे की टक्कर सुबह से देखी जा रही थी और ग्यारहवें राउंड भी पार कर चुका है। क्या लग रहा है प्रीति, क्या स्थिति दिख रही है? लगातार नजर बनाई हुई है आप।
अ, देखिए, अभी तक तो बीजेपी आगे ग्यारहवें राउंड की गिनती हो चुकी है, तो बीजेपी अब काफ़ी मतों से अभी पीछे है।
हम्म हम्म
हालांकि कांटे की टक्कर देखी जा सकती है, क्योंकि पिछले पांचवें राउंड तक बीजेपी ने बढ़त, अच्छी खासी बढ़त बना ली थी, लेकिन हालांकि अभी ग्यारहवें राउंड में जेडीयू के मनोज कुशवाहा आगे चल रहे हैं।
हम्म
आपको ये भी बता दें कि मनोज कुशवाहा ने सुबह मंदिर में जाकर भोलेनाथ का दर्शन किया था, उनसे आशीर्वाद लिया था। तो अब कहीं ना कहीं देख रहा है कि उनकी ये कामना अब काम आ रही है, अब वो उनकी कामना अब पूरी होती दिख रही है।
लेकिन लेकिन गुजरात में ढोल नगारे बजने शुरू हो गए, क्या लग रहा है गुजरात में बीजेपी एकदम क्लीन स्वीप कर देगी वो कांग्रेस को?
जी, ऐसा लग तो रहा है गुजरात में, लेकिन खैर अभी रिजल्ट आने तक हम तो अभी वैसा कुछ कह नहीं सकते, लेकिन हाँ बीजेपी की बढ़त बनी हुई है और नतीजे अब फिर देखने वाले होंगे कि क्या कुछ आते हैं।
तो देखिए ये ग्यारहवें राउंड की अपडेट जो है, तमाम अपडेट्स जो है, और हम बात करते हैं विशाल से, कुछ और अपडेट आए हैं, जरा उनसे भी बात कर ले, क्या अपडेट है विशाल?
बिल्कुल देखिए, गुजरात की जहां तक विधानसभा चुनाव की बात करें तो गुजरात में कहीं ना कहीं लग रहा है कि जो गुजरात मॉडल को लेकर बीजेपी केंद्र में आई थी, तो इस वो गुजरात मॉडल बीजेपी बनाए रखे, क्योंकि लगातार जो है एक तरह से कहा जा रहा है क्लीन स्वीप है। कांग्रेस दम भर रही थी, आम आदमी पार्टी कह रही थी कि कागज पे लिख के ले लीजिए हम सरकार बनाएंगे।
लेकिन कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी की भी सीट कुछ दिख रही है, पांच सीट सीट दिख रही है वहां पे भी,
देखिए, आम आदमी पार्टी ने अभी तक सीट एक भी नहीं जीती, आ, आगे सात सीट पर जरूर चल रही है, लेकिन सीट अगर निकालने की बात की जाए तो अभी तक एक भी सीट जीती नहीं है।
पांच।
बीजेपी ने नौ सीट जीत लिया है और कांग्रेस अभी एक सीट पे है। तो गुजरात में, गुजरात कहा जाए तो बीजेपी की नाक है, अगर गुजरात में हारेगी तो नरेंद्र मोदी का नाक कट सकता है। तो गुजरात जो बीजेपी ने अपनी नाक जो है शान, आन बान शान कह लीजिए गुजरात विधानसभा को, तो वो उस, उसने बचा ली है। और अब यहाँ नीतीश कुमार का भी जलवा बिहार में, हम लोग बिहार में है तो बिहार की बात कर लेते हैं।
Kurhani भी तो कहीं नाक तो नहीं बन गई जदयू के लिए,
बिल्कुल नीतीश कुमार की आन बान शान की बात है।
क्योंकि खुद गए थे प्रचार करने, क्योंकि गोपालगंज तो और मोकामा नहीं जा पाए थे, लेकिन Kurhani गए थे।
राजद से सीट छीन कर लाए थे कि भैया हमें दे दो, हम जीतेंगे चुनाव, तो कहीं ना कहीं आन बान शान की बात है, महागठबंधन की बात है और खास करके जदयू की बात है, क्योंकि राजद की सीटिंग सीट है और वो उसने सेक्रीफाइस किया और जदयू को सीटें दी, तो कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि अगर ये सीट हार जाएंगे तो महागठबंधन में नीतीश कुमार की साख जरूर गिर सकती है।
क्या लगता है आलोक जी, लास्ट सवाल और अंतिम सवाल, क्या नाक है बीजेपी के लिए जो गुजरात?
देखिए, गुजरात में जो नाक के विशाल हमारे सहयोगी ने कहा था कि नाक है, उसी तरह मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरपुर भी भारतीय जनता पार्टी के लिए नाक है और नाक से सांस लेने वाले ऑक्सीजन के लिए जदयू अभी जो है कांटे की टक्कर चल रही है। तो कहीं ना कहीं ये देख सकते हैं कि अगर ये भारतीय जनता पार्टी Kurhani विधानसभा जीत जीत जाती है तो आने वाले लोकसभा और विधानसभा सीटों पर कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी जीत सकती है भारी मतों से।
तो देखिए साफ तौर से जो तमाम सहयोगी थे हम हम उनसे बात की है और तमाम अपडेट हम आप, आप तक पहुंचा रहे हैं, क्योंकि जो पल पल की अपडेट है वो क्योंकि ग्यारहवें राउंड में भी जो है जदयू ने आगे बढ़त बना ली है, क्योंकि सुबह से बीजेपी Kurhani में आगे बढ़त बनाई हुई थी और लगातार कांटे की टक्कर दे रही थी। और जिस तरीके से कह सकते हैं कि Gujarat में बीजेपी के लिए नाक है, तो कहीं ना कहीं bihar में भी एक तरह से नीतीश कुमार के लिए ये नाक बन चुकी है Kurhani, क्योंकि जो Kurhani पर वो खुद प्रचार करने गए थे और कई सभाओं में उन्हें विरोध का भी सामना करना पड़ा था। तो कह सकते हैं कि एक बड़ी सवाल है, अगर वो जीत जाती है बीजेपी तो एक तरह से फिर कहीं ना कहीं नीतीश कुमार के लिए महागठबंधन में जाना नुकसान हो सकता है, क्योंकि 2024 में लोकसभा के चुनाव है और 25 में विधानसभा के चुनाव है। तो तमाम जो चीजें हैं इससे साफ हो जाएगा कि आने वाले लोकसभा चुनाव की नतीजे अभी ही साफ हो जाएंगे कि क्या बीजेपी की ओर अभी भी उसी तरीके से नरेंद्र मोदी की जो लहर है वो बरकरार है। आगे जो अपडेट आएंगे वो भी हम अपने दर्शकों से साझा करेंगे। तब तक के लिए आप बने रहें TheHdNews के साथ और देखते रहें TheHdNews।